आज का टॉपिक है मनुष्य में लिंग निर्धारण, सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस। एकदम आसान भाषा में समझेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। गुणसूत्र प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होते हैं। जी हाँ, गुणसूत्र जो है वो कहाँ होते हैं? तो कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होते हैं, ठीक है। और इसकी जो संरचना है, इसकी जो आकृति है वो धागे जैसी होती है। मनुष्य में लिंग निर्धारण गुणसूत्रों द्वारा ही होता है। मनुष्य में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। तेईस जोड़ी कहने का मतलब छियालीस ठो गुणसूत्र होते हैं, जिनमें से एक जोड़ी यानी दो ठो लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार होती है। इन लिंग गुणसूत्रों को एक्स और वाई के रूप में जाना जाता है। महिला, फीमेल, महिलाओं के पास दो एक्स गुणसूत्र होते हैं। आप इसे एक्स और एक्स लिख सकते हैं। पुरुष, मेल, पुरुषों के पास एक एक्स और एक्स वाई गुणसूत्र होता है। आप इसे एक्स और वाई लिख सकते हैं। जब गर्भधारण, जब फर्टिलाइजेशन होता है तो एक अंडाणु और एक शुक्राणु आपस में मिलते हैं। अंडाणु और शुक्राणु जब आपस में मिलते हैं तो ये कहलाता है निषेचन, ठीक है। अंडाणु हमेशा एक्स गुणसूत्र का योगदान करता है, मतलब अंडाणु जो है हमेशा एक्स गुणसूत्र ही उत्पन्न करती है, और शुक्राणु जो है या तो एक्स या तो वाई गुणसूत्र का योगदान करता है। या तो एक्स यहाँ से रिलीज करेगा या तो वाई रिलीज करेगा, ठीक है। यदि शुक्राणु एक्स गुणसूत्र का योगदान करता है तो परिणाम स्वरूप भ्रूण में एक्स और एक्स बन जाता है, जिससे लड़की का जन्म होता है। यदि शुक्राणु वाई गुणसूत्र का योगदान करता है तो परिणाम स्वरूप भ्रूण जो है एक्स और वाई बन जाता है, जिससे लड़का का जन्म होता है। आप इसको इस तरह समझिए, ये जो अंडाणु है ये एक्स एक्स है और ये शुक्राणु है एक्स और वाई है। अगर शुक्राणु वाई रिलीज हुआ तो वाई और एक्स मिल करके ये एक्स वाई बन जाता है, जिससे लड़का का जन्म होता है। और यहाँ से जैसे ही शुक्राणु एक्स आया और इधर एक्स मिल करके क्या बन जाता है, एक्स और एक्स, और एक्स एक्स मिल गया तो समझ लीजिए कि लड़की का जन्म होगा, ठीक है। इस प्रकार मनुष्य में लिंग निर्धारण पिता के शुक्राणु द्वारा निर्धारित होता है, जो एक्स या वाई गुणसूत्र का योगदान करता है। अब आप जान गए हैं कि जन्म से पहले शिशु के लिंग का निर्धारण उसके पिता के लिंग गुणसूत्रों द्वारा ही किया जाता है। आई होप इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।